दोस्त स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बिहार की टॉप बड़ी निउस को देखेंगे दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो के एक प्यारा लाइक जरूर कर दे पसाओत ही हमें नेचे कॉमेंट करके जरूर बताई क्या बिहार के केस जिले में रहते हैं तो चले शुरुआत करते हैं आज की पहली और बाड़ी ख़बर से आज की पहली ख़बर में देखे 30 दिसंबर यानि आज से चलेगी पुर्वी भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस बिहार में भी होगा ठहरा वंदे भारत एक्सप्रेस का बिहार में परिचालन 30 दिसंबर से सुरू होगा या पाली वंदे भारत टेन है जो बिहार के रासे से गुजरेगे श्टेन को प्रधान मंत्रे नरेंदर मोदी सुकुरवार यानि आज हरी जंडी दिखा कर रवाना करेंगा या देश के साथ भी वंदे भारत टेन है साथ ही आपको बता दे कि हावडा से न्यू जलपाई गुड़ी की बीच चलने वाली श्टेन रास्ते में तिन स्टेशन बरसोई मालदा बोलपूर आदी स्टेशनों पर दो दिसाओं में रुकी गी इसमें बिहार में किसंगज और बरसोई दो प्रामों की स्टेशन है जहां वंदे भारत का ठहरा होगा बाड़ी खर में देके बिहार में हेलीकप्टर पर सियासी घमासार सुसिल मोदी बोले जिसने खरीदा प्लेन नहीं पूरक कर सका करकाल जहां देके बिहार में काफी लंबे अरसे बाद आब 12 सीटर ज इसकी खरीद की जाएगी वाई विमान खरीद के माजूरी मिलने के बाद अब सुबह की सियासत गरम हो गई है भाजबा की तरब से एक बार फिर से राजसबा सांसद सुसिल कुमार मोदी ने नितिस सरकार पर गहरा तंज किया है बिहार के पूरो उपमुख्य मंत्री और र इसमें भी बिहार के सियम तो कहीं भी राजस से बाहर नहीं जाते लेकिन इसके बावजूद सवाल याए कि आखेर 500 करोड का जेट प्लेन क्यों करिदा जा रहा है जबकि बिहार में मात्र 4 जगोह पर उतर सकता है नितिस को यह बताना चाहिए कि वो बिगापन पर कितना ख बिहार में जिसने भी प्लेन खरिदा है उसने कायरकायल पुरा नहीं किया है आप उदाहरन के रूप में बुटा सिंग और सैतेंद्र बावू को देख सकते हैं उनको क्या हल हुआ है इसलिए नितिस जी एक बार आपको भी इसको लेकर दोबारा सोच लिजी बाड़ी खर में दे उत्तर बिहार में कोल Üडे जैसे हलात दिन भर ठीठ जůरती रहे लोग नहीं मिलेगी ठन्त से रहत जिया देखे बरपिली पच्वा हवा से उत्तर बिहार के जीलों में कोल्ड डे जैसे हलात है हलात है कि मुझपर पूर बेतिया मदो बनेवा समस्ति पूर समीद कई जीलों में नोंतम तापमान अच्छी डिगरी के करीब आ गया है वादे के मासम भी भाग ने बताए कि बंगाल के खाड़े में पश्ची मी बिचोब सक्रिया है इसका रन कडाके की ठंड पड़ रही है अगले तीन चार दिनों तक ठाने से ही रहीगी कई जिलों में आपदा भी भाग ने एतिहाद बरत्तेवे ठंड से बचाव के लिए बढ़ी ज्यादे के हवा की दिश्चा में बदलाव और पच्छवा की तीव गतिने पिछले 24 घंटे में पटना समित राज भर में कब कभी बढ़ा दी है बरपिली पच्छवा से कई जिलों में दिन और रात के तापमान में भारी कमी आई है दिन में देर तक धूपने नि नियुनतं तापमान में 3.6 डिगरी और अधिक्तम तापमान में 5 डिगरी की कमी आई है वहीं अधिक्तम तापमान 18 वान नियुनतं 10.2 डिगरी दर्ज हुआ है वह देखि 5.7 डिगरी के साथ गया सबसे ठंडा जिला रहा है बाड़े खर्मिदिक लगतार 17 साल भी गंतंदर दिवस पर नहीं दिखेगी बिहार के जाकी केंदर ने की खारीज जदोई बीजेपी का अरोप प्रत्यारोप जादे के दिल्ले में गंतंद्र दिवस समारों में राज़द्वार प्रदसित की जाने वाले जाकी में बिहार के जाकी को खारिस कर दिये जाने पर पिर स्यासत तेज हो गई है जादे केंद्र पर बिहार विरोध रवय अपनाने का अरोप लगाया है तो वहीं बीजेपी ने नितिश सरकर पर निसाना साधा है भाज़पा अब इसी मुर्चा के राष्टे महमांत्री और बिहार भाज़पा परवक्ता डाक्टर निकिलानन ने कहा कि बिहार वास्तम में लालो जी और नितिश जी के सासन काल में कला सांस्कृति साहतिके साथ एतिहास के परंपरावाम सांस्कृतिक विरासत को सव्जों ने और अगे बढ़ाने के लिए कुछ नई कर पाया है स्यम नितिस कुमार का दिश्टुकोन इस समन में हमेसा बहुत आत्म केंदितर और अदूर दर्सी रहा है अब 26 जनवरी को राष्टे गंतांदर दिवस समारों में जाकी के लिए पुरे बिहार में एक से बढ़कर एक अच्छे अतियासिक विसे संदाव है जिसमें से देश दुनिया के लोगों का कसी भी कर सकते हैं लेकिन स्वायमबो और स्वक केंदरे तो मुख मंतरी अपनी योजनाओ और उपलबदियो वाले जाके दिखा कर प्रचार कराना चाहते हैं वाई देखे जेडियोई के राष्टिया दाच लालान सिंग ने कहा कि इससे केंदर का बिहार विरुदी नजरिया दिखता है केंदर को बिहार के विकास सी यहां की नई सोच और बड़ी उजनाओ से नफरत है बाड़ी कार में देखे CBC दसवी और बारवी बोर्ड एकजाम के डेट सीट जारी 15 फरवरी से शुरू होंगे परिच्छा कोरोना के बाद पहली बार एक परिच्छा 100 पर 30 सिलिबस के साथ जादे के CBC ने साल 2023 में होने वाले दसवी और बारवी के बोर्ड एकजाम के डेट सीट जारी की है दोनों क्लासिस के एकजाम 15 फरवरी से शुरू होंगे दसवी का लाश्ट पेपर 21 मार्च को और बारवी का लाश्ट पेपर 5 अपरिल को होगा इस बार करीब 34 लाग से हत्वपून बात याए कि विसे वार सेडूल सम्मधिद स्कूल जारी कर सकेंगे सीबेसी ने अपने नोटिपिकेशन में स्कूल के साथ साथ इस्टुडेंट के लिए भी गाइड लाइन जारी की है वाईदे कि पिछले साल देश में कोरोना संक्रमन के सिथी को देखते वे आद इस बार बोडिक जा महांडेट पतिसाद सिलबस के साथ होंगे कुछ दिन पहले ही केंद्रे सिक्षा मंत्राले की और से संसत में इसकी जानकरी दी गई थी बाडिकर में देखे बिहार नगर निकाई चुनाव में आज होगा सोलो से इकाउन प्रतिनितियों का भाग्य का फैसला आट बजे सुरू होगी मत गन्ना ज़्याद के बिहार में हो रहे नगर निकाई चुनाव की दूसरे चरण के तहत हुई बोटिंग के मतों की गिंती सुकुरवार की सुबह आट बजे से राज के ताहिस जिला मुख्याला में सुरू हो जाएगी साथ दिन के दस बजे तक परिनाम के रुझान आने लगेंग इसके साथ मेर और डिप्टी मेर का भी फ्यसला हो जाएगा बाड़ी खर्मदी के CT8 का परिचा से डियूल हुआ जारी बिहार में साड़े चार लाग से अधिक अभी अरती देंगे एकजाम जादिके सिबेसी की ओर से सुलोवी संस्क्रान सेंटरल टीचर से एलिजिबिलीटी टेस्ट दिसमर 2022 का विस्तिज सेडिूल बुदवार को जारी कर दिया गया है आपको बता दे कि CT8 28 दिसमर से 7 फरवरित तक कम्पीटर अधारित मोड में 24 दिन आजित होगी इसके लिए लगवाग 32 दिसमर 45 लाग अभियरतों ने आविदन किया है अधिक उमिद्वार रहने के कारण परिचा 7 फरवरित तक अलग लग तितियों में आजित कराए जाएगी बादे कि CT8 की परिचा 9, 10, 11, 12, 13, 17, 18, 19, 20, 23, 25, 27, 27, 29, 30 जनवरी को वहीं 1, 2, 3, 4, 5 और 7 फरवरे 2023 को अजित की जाएगी उमिद्वार अपनी परिचा तेती और अलोटेट परिचा सर के जानकरे बेबसेट से ले सकते हैं इसके अलावा आपको बता दे कि 28, 29 दिसमर को परिचा हो भी चुकी है बाड़े करमेदी के सहरा राज से दूर होने पर भी डाल सकेंगे वोड चुनाव आयूग को रिमोट वोटिंग सिस्टम तयार 16 जनवरी को डेमो जया दे कि चुनाव आयूग ने घर से दूर रहने वाले मदता के लिए रिमोट वोटिंग सिस्टम यानि की आर बियम तयार कर लिया है इसी ने गुर्वार को इसकी कोसना की है रिमोट इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मसीन यानी आरबीम की मदद से आप घार से दूर किसी दूसरे सहरोर राज में रहने वाला वोटर विदानसवाल लोकसवा चुना में वोट डल सकेगा यानी वोटिंग के लिए उसे अपने घर नहीं आना पड़ेगा आयोग 16 जन्वरी को सभी राजनितिक दलो को इस आरबीम का लाइव डेमोस्ट्रेशन देगा बाड़ी खर्मेदिक के 6 देशों से आने वालों के लिए जरोरी जन्वरी से 72 गंडे पुरानी नेगेटिव रिपोर्ट देनी होगी स्वास्त मंत्री का दवा कंपनियों के साथ मीटिंग जैदे कि भारत में कोरोना की बढ़ते मामलों की बेच चेन समय देशों से आने वालों यात्रियों पर अगले हब्दे से सकती बढ़ाये जाने की तैयारी है केंद्र स्वास्त मंत्री मांसुक माणिवा ने कहा कि चेन जापान दचिन कोरिया होंग कोंग थालेंड और सिंगापूर से आने वाले पैसेंजर के लिए एक जन्वरी 2023 से निगेटिव आर्टी पिस्यार टेस्ट रिपोर्ट अनिवार कर दिया गया है इन पैसेंजर को यात्रा से पहले अपनी 72 गंडे पुराने निगेटिव आर्टी पिस्यार टेस्ट रिपोर्ट एर सुविधा पोडल पर अपलोड करनी होगी इदार आधिकारिक सुत्रों ने बताए कि कोरोना के एड़बांस तयारी को लेकर मनसुक मानिवा और फार्मा कमपनियों के बीच वर्चुल मीटिंग की है इसमें कोरोना के लाज के लिए जरूरी दवाओ के प्रोडक्शन और स्टोक को लेकर बाचित हुई अब बिहार सरकार का अपना प्लेन और हेलिकप्टर होगा बोले तेजस्वी इसमें बीजेपी को अपत्ति क्यू हो रही है ज्याद के नमामी गंगे पडियोजना को लेकर 30 दिसम्मर को कुलकत्ता एक कारकरम आयोजित किया गया जिसमें सामिल होने के लिए गंगा नदी से जोड़े राज्जो के मुईखी मंतरी को बलाया गया है प्रधान मंतरे नरेंदर मोधी के अधेश्ता में आयोजित इसकारकरम में बिहार के मुईखी मंतरी नितिस कुमार की जगा उपुमुईखी मंतरी तेजस्वी इदव सामिल होंगे तेजस्वी इदव कल कुलकत्ता के लिए रवाना भी हो गया है कल कत्ता जाने से पूर वपाटना में तेजस्वी इदव ने मिडिया से बाचित की कहा कि नमामी गंगे को लेकर कल कत्ता में होरे बेटंग में सामिल होने जा रहे है जिन राज्जों में गंगा ना दिबाती है और ना राज्जों की सियम को इस कारकरम में सामिल होने के लि पुलीज पर था अब बिहार सरकार अपना प्लेन और हलिकप्टर होगा तो इसमें बीजेपी को क्या आपती है बाड़करमदी के पूर्व डीजेपी गुपतेसर पांडे बोले महराष्ट पुलिस नहीं चाते थे राज खोलना बिहार पुलिस खोल देदी सुसान सिंग की मौत का राज जादे के महराष्ट पुलिस ने सयोग किया होता तो अभिनेता सुसान सिंग राजबूत की मौत का खोल गया होता लेकिन मौंबे पुलिस ने ना तो खोद जाच की और ना ही बिहार पुलिस के सहोग किया पुलिस की मंसा तो सुसान सिंग राजबूत की मौत की मौत की बाद बिहार में केस दर्ज कराने वाले पूरो डीजेपी गुपतेसर पांडे के ही मानना है बिहार के पूरो डीजेपी गुपतेसर पांडे बता दे के सुसान सिंग राजबूत की मौत के बाद मौंबे पुलिस ने मामला पुरी तरह से सांध करा लिया था बिहार पुलिस ने जब मुकदमा दर्ज की तो मौंबे पुलिस चाती पिटने लगी जाच के लिए बिहार बाड़ी खार में देखे नए साल को लेकर पढ़ना की मंदिर चेर्ज और गुरुद्वारे अलर्ट मोड में बिना मास्क के नहीं मिलेगे एंट्री जयाद के साल के पहले दिन याने एक जन्वरी को तमाम धार्मिक स्तलों में जाने से पहले कोरोणा गाईलाइन को पालन करना होगा धार्मिक परिशरों को संकरमन मुट्ट रखने के लिए सभी प्रबंद किया जा रहे हैं यहां आने वाले स्रधालो को मास्क पहनना निवार होगा प्रबंदक की माने तो नव वर्ष को लेकर मंदिर चर्च और गुरुद्वारे प्रबंदक अलड मोड में हैं वाईद के महावीर मंदिर नियास के सचीव आचार किशोर कुनाल ने बताए कि कोरणा संगरमन को देखते वे स्रधालो को बिना मास्क के परवेश नहीं दिया जाएगा भेड नेंदरन करने के लिए महावीर मंदिर की ओर से जिलाप्रासासन के लबग सोनीजी सुरक्च कर्म और स्वाईं से उको की तेनाति की जाएगी भक्त के लिए इस दस हजार किलो नवेदम तियार किया जाएगा मंदिर के परविश द्वार पर नवेदम के दस काउंटर कोलने के योजना है आज के बस इतना ही इसी तरह बिहार के डेली नियूस देखने के लिए आप अमारे चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें